हेलो दोस्तों, labtech innovations के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में scholarships के बारे में बात करेंगे। अपनी graduation पूरा करना हर बच्चे का मौलिक अधिकार है, राइट? लेकिन आज की इस दुनिया में ना दोस्तों, शिक्षा पाना दिन प्रतिदिन मुश्किल होता चला जा रहा है। scholarships इस समस्या को दूर करने के लिए प्रदान की गई है। इस वीडियो में हम आपको भारत में scholarships के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और scholarships के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले चलिए कुछ आम गलतफहमियों को दूर कर लेते हैं। कई लोग मानते हैं कि scholarships सिर्फ आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए है, या फिर कुछ लोगों का ऐसा भी मानना होता है कि जो विद्यार्थी बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट है पढ़ाई में उनको ही scholarship मिलती है। लेकिन आपको ये बता दूं, ये चीज गलत है, आई I mean mean, ये एक भ्रम है। हकीकत में scholarships विद्यार्थियों के लिए विभिन्न परिस्थितियों से उपलब्ध है, जैसे कि कला, कृषि, अभियांत्रण और लिंग। scholarships का उद्देश्य शिक्षा को विभिन्न तरीके से समर्थन देना है। हर विद्यार्थी के लिए अनेक scholarships के लिए आवेदन किया जा सकता है और प्रदान की गई वित्तीय सहायता विभिन्न हो सकती है। scholarship सिर्फ स्कूल और कॉलेज की शिक्षा तक सीमित नहीं है। वे पोस्ट ग्रेजुएट अध्ययन, तकनीकी प्रशिक्षण, खेल और महिला शिक्षा को भी समर्थन करते हैं। scholarships उत्कर्ष, वित्तीय आवश्यकता या प्रशंसा जैसे कारणों पर आधारित होते हैं। scholarships अक्सर शिक्षा शुल्क को कवर करते हैं और शिक्षा के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करते हैं। ये वित्तीय सहायता विभिन्न स्रोत से आती है, जैसे कि सरकारी scholarships, निजी विश्वविद्यालय, एनजीओज और निजी संस्थाएं। भारत में चार मुख्य प्रकार के scholarships होते हैं। sarkari scholarships. दोस्तों, ये scholarships केंद्रीय और राज्य सरकारों द्वारा प्रदान की जाती है। साथ ही यूजीसी और एआईसीटीई जैसे संगठनों द्वारा भी, उदाहरण सहित meritorious cum means scholarships, post matric scholarships और लड़कियों के लिए प्रोग्रेस scholarships. निजी विश्वविद्यालय। दोस्तों, निजी विश्वविद्यालय जैसे Birla institute of technology and science, Amity university और thapar university अपने विद्यार्थियों को scholarships प्रदान करते हैं। एनजीओज और निजी संगठन। मेरे दोस्तों, प्यारे व्यूअर्स, संगठन जैसे Ratan Tata trust, Aditya Birla group, ONGC और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया भारतीय विद्यार्थियों को scholarships प्रदान करते हैं। विदेशी scholarships. दोस्तों, scholarships जैसे Fulbright Nehru masters fellowship, Commonwealth scholarships और यूके टाटा scholarship यूके यूएस, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में पढ़ाई के लिए अवसर प्रदान करते हैं। इन scholarship प्रकारों को समझने के बाद आवश्यक है कि आप आवेदन करने से पहले जांच करें कि कौन सी scholarship आपके अनुकूल है, यानी कि आपके मुताबिक है। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको भारत में scholarships के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करने में मददगार साबित होगा। अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी तो कृपया करके हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अगर आपके पास कोई विशेष प्रश्न है या कोई भी क्वेश्चन है, कोई डाउट है, तो please do come in the comment section और हमसे पूछिए। हम हमारे एक्सपर्ट के थ्रू आपको जवाब जरूर देंगे। जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और बने रहिए अपनी फैमिली यानी कि LABTECH फैमिली के साथ। धन्यवाद।